metformin एक ओरल Antidiabetic drug है। यह बिगुआनाइड से बिलोंग करती है। यह हाइपोग्लाइसीमिया नहीं करती क्योंकि यह इंसुलिन के लेवल को नहीं बढ़ाती। अब mechanism of action, metformin stimulate करती है एएमपी काइनेज एंजाइम को। यह दो काम करता है, ग्लूकोज के प्रोडक्शन को डिक्रीज करता है लीवर द्वारा, साथ ही साथ ग्लूकोज के पेरिफेरल यूटिलाइजेशन को बढ़ा देता है। तो हम देखते हैं कि यह डिक्रीज करता है ग्लूकोज प्रोडक्शन बाय लीवर। कैसे? इनहिबिट करता है मेनली ग्लूकोनियोजेनेसिस को, साथ ही साथ ग्लूकोजिनोलाइसिस को। और क्या करता है? यह इंक्रीज करता है ग्लूकोज के यूटिलाइजेशन को। कैसे? यह स्टिमुलेट कर देता है ग्लाइकोलाइसिस को, साथ ही साथ टिश्यू अपटेक ऑफ ग्लूकोज को बढ़ा देता है। साथ ही ये और भी मल्टीपल मैकेनिज्म करता है, जैसे यह इंटेस्टाइन में ग्लूकोज एब्जॉर्प्शन को इनहिबिट कर देता है, यह इंसुलिन रेजिस्टेंस को डिक्रीज करता है, यह डिक्रीज करता है गैस्ट्रिक एम्प्टी को और रिड्यूस करता है एपिटाइट को, जिससे वेट लॉस होता है। और भी मैकेनिज्म, जैसे यह इनहिबिट करता है लाइपोजेनेसिस को एडिपोज टिश्यू में और इंक्रीज कर देता है फैटी एसिड ऑक्सीडेशन को, स्पेशली जिससे एलडीएल डिक्रीज होता है। यह एंटी एजिंग इफेक्ट भी शो करता है। अब metformin के adverse effects, तो mainly metallic taste, abdominal pain, nausea, vomiting, diarrhoea, most important lactic acidosis, क्योंकि इसने इनहिबिट कर दिया ग्लूकोनियोजेनेसिस को, तो अब लैक्टिक एसिड से ग्लूकोज नहीं बनेगा। अब मेगालोब्लास्टिक एनीमिया, साथ ही साथ यह हाइपोग्लाइसीमिया नहीं करता, metformin हाइपोग्लाइसीमिया नहीं करता। अब यूजेस, यह ट्रीटमेंट और prophylaxis of type 2 diabetes mellitus, यह फर्स्ट लाइन ड्रग है। इसे मोनोथेरेपी या कॉम्बिनेशन में दिया जाता है टाइप 2 डायबिटीज मेलाइटस के लिए। साथ ही साथ पीसीओडी, पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिसीज में दिया जाता है। यह इंसुलिन रेजिस्टेंस को कम करता है। यह डायबिटीज मेलाइटस की माइक्रोवेस्कुलर और मैक्रोवेस्कुलर दोनों तरह की कॉम्प्लिकेशन को कम करता है। अब कॉन्ट्राइंडिकेशन, metformin नहीं देना है हेपेटिक इंपेयरमेंट पेशेंट को, रीनल इंपेयरमेंट पेशेंट को, कार्डियक फेलियर पेशेंट को, अल्कोहल इंजेशन वाले पेशेंट को, क्रोनिक हाइपोक्सिक लंग डिसीज वाले पेशेंट को। तो हमने कंप्लीट करा metformin. Thank you.